Hi everyone, welcome back to E-Learning Bridge. I hope you guys are doing good and staying safe. तो कैसे हो यार, कैसे हो मेरे भाई बंधुओं? सब बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत अच्छी बात। तो आज यार हम बात करने जा रहे हैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के लिए, जिसका कि मैंने पोल भी डाला हुआ था यूट्यूब कम्युनिटी पे, जहां पे मैंने पूछे थे दो ऑप्शन तुम लोगों से कि भाई वीडियो सजेस्ट कर दो। पहला था बेबी स्टेप्स और road map for the beginners in the data engineering field. दूसरा था baby steps to start with programming and how I started in the college life. तो यार जनता जनार्दन ने पूरे पूर्ण बहुमत के साथ में दूसरे वाले ऑप्शन को जिताया, 60% तरीके से वोट मिले उसको। सो इसीलिए आज मैं वो वीडियो बनाने जा रहा हूं जिसमें कि मैं वो बेबी स्टेप्स तुम लोगों को बताऊंगा जो मैंने फॉलो करे थे अपने programming स्किल्स को अच्छा करने के लिए, programming स्किल्स को इंप्रूव करने के लिए। बट यार जो और लोग हैं जिनको एक्सपेक्टेड था कि डेटा इंजीनियरिंग के रोड मैप की वीडियो आएगी फॉर the beginners,
अरे ए मारो इसको।
तो वो लोग बिल्कुल डिसअपॉइंट ना हो। इनको मैं वादा कर देता हूं, अगर किसी रीजन से भाई पृथ्वी तबाह नहीं हुई, नष्ट नहीं हुई, तो अगला जो वेडनेसडे है उसमें वो ही वाली वीडियो आएगी जिसमें कि बिगिनर्स के लिए जो पूरा end to end road map होता है, कहां से क्या स्टार्ट करना है कॉलेज टाइम में, वो मैं सारा आप लोगों को बताऊंगा। बट अब यार जनता तो जनता है, उन्होंने दूसरे ऑप्शन को जीता है, तो आज हम वो वीडियो बनाने आ गए हैं। तो अगर तुम लोगों में से अभी भी कोई ये सोच रहा हो कि भाई आज मैं यहाँ पे कोई शॉर्टकट बताने आया हूं, तो भाई आप लोग वीडियो को यहीं पॉज करके आराम से कोई मस्त म्यूजिक वगैरह सुन सकते हो यूट्यूब पे, क्योंकि ये वो वीडियो नहीं है। यहाँ पे मैं जो चीजें बताने आया हूँ वो चीज ही इस चीज से स्टार्ट है कि बेबी स्टेप्स, और वो टाइम लेती हैं, बट जब ये चीजें आप फॉलो करते हो तो वो आपको लॉन्ग रन में बेनिफिट देती हैं। एंड ये मैं इस तरीके से समझा सकता हूं कि 2017 वाला टाइम ऐसा था जब मैं प्लेसमेंट के लिए प्रिपेयर करा था, वही एक टाइम था जब मैंने DSA एंड ये जो programming कंसेप्ट्स होते हैं टच करे थे। उसके बाद सोच लो इतने टाइम की जर्नी हो गई है इंडस्ट्री में, जिस ड्रीम कंपनी में चाहता था वहां आ भी गया हूं, बट DSA को टच नहीं करा। तो तुम लोग खुद सोच सकते हो कि जो स्टेप्स या चीजें मैंने फॉलो करी हैं उन्होंने मेरे को लॉन्गर रन में किस तरीके से हेल्प करा। तो फटाफट बिना देर करे चलते हैं उन स्टेप्स की तरफ। तो यार सबसे पहला एंड बहुत ही ज्यादा important step, which programming language. तो यार सबको पता है भाई, जब कॉलेज में एंटर करते हैं तो पहली चीज क्या होती है कि programming स्टार्ट करनी है, coding स्टार्ट करनी है, हर कोई यही चीजें बात कर रहा होता है। अब पहले ये आता है कि भाई उसके लिए कोई एक language आनी चाहिए अच्छे से। अब यार सीनियर कुछ और बोलते हैं, जो सुपर सीनियर है वो कुछ और बोलते हैं, क्लास में कोई बंदा है जो भाई coding में फोड़े पड़ा है वो कोई और language सजेस्ट करता है, ठीक है। तो अब हमारा दिमाग फटने को हो जाता है कि भाई कौन सी language चुने। यहाँ सी भी है, C++ भी है, जावा है, पाइथन है, जावा स्क्रिप्ट है, सब है, भाई चुने तो चुने कौन सी। सो मैं चूंकि ऐसा बंदा था जिसको कि भाई programming का पी भी ढंग से नहीं आता था, so as a baby step मैंने स्टार्ट करा था कॉलेज में सी language से। तो यार सबको पता कि सी language जो थी भाई स्ट्रक्चर्ड programming language थी, एंड आगे जो ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड लैंग्वेजेस I like C++, जावा, उनका ओरिजिनेशन पॉइंट यही था। सो मेरा जो स्टार्टिंग का जो टाइम था 2 months, 3 months, 4 months, वो मैंने बहुत ही अच्छे से डेडिकेट करा था सी language को पढ़ने में, ठीक है। एंड मैं बेनिफिट भी बताता हूं कि मैंने क्यों इतना डीपली उसको पढ़ा था, क्योंकि जो मैंने बताया भाई ओरिजिनेशन C++ जावा का इसी language से था, तो मेरे को वो चीजें सीखने के लिए टाइम ही नहीं लगा। C++ मैंने फटाफट कंप्लीट कर ली, जल्दी से जल्दी कर ली, एंड सिमिलर विद जावा, क्योंकि C के कंसेप्ट आपको C++ में देखने को मिल जाएंगे, एंड C++ खुद से ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड programming language है, उससे आपका जावा फटाफट कवर हो जाएगा। सिंटैक्सेस का ठीक है होता है इशू, बट इतना भी नहीं होता, जब आप प्रैक्टिस में आ जाते हो वो सब भी कवर हो जाता है। तो जब मैंने सी language से स्टार्ट करा, उसके लिए अब आप पूछोगे रिसोर्स कैसे होने चाहिए, तो यार मैं हमेशा बुक्स को बहुत अच्छा एक लर्निंग रिसोर्स मानता हूं। तो उसके लिए मैंने कॉलेज टाइम में बुक ही फॉलो करी थी। मैंने फॉलो करी थी सी की बुक थी रिटन बाय दीपाली श्रीवास्तव, वो मैंने फॉलो करी थी। आपके कॉलेज में आप मे भी कोई डिफरेंट बुक फॉलो कर रहे होगे, एंड हर ऑथर यार अच्छा कंटेंट लिखने की ही कोशिश करता है, तो बुक बेस्ट रिसोर्सेज है आपका। वहां से आप पहले पूरा बेस कवर कर लो, जितने भी सी के कंसेप्ट्स हैं आप उनको बुक से पहले पढ़ लो, ठीक है। उसके बाद फिर मैंने क्या करा था, क्योंकि जब आप एक language को कवर कर रहे होते हो, उसके इंपॉर्टेंट टॉपिक्स कवर कर रहे होते हो, तो हर एक टॉपिक में बहुत सारे हिडन एंड ट्रिकी कंसेप्ट्स होते हैं जो आपको प्रॉब्ली बुक में उतना क्लियरली पढ़ने को नहीं मिल पाएंगे। तो मैं क्या करता था, उसके बाद जो थोड़े पॉपुलर ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स थे like geeksforgeeks, India Bix, मेरे टाइम पे मैं इन दो प्लेटफॉर्म को ही जानता था, तो इनसे मैं टॉपिक वाइज उनके आउटपुट वाले क्वेश्चंस प्रिपेयर करता था। जैसे अगर पॉइंटर पूरा कवर कर लिया तो अब मैं जाता था इंडिया बिक्स पे, geeksforgeeks पे, pointers MCQ questions, pointers subjective questions, इनको जाके मैं पढ़ता था। तो वहां से मेरे को हिडन कंसेप्ट्स उनके पता लगने मिलते थे। ये चीजें आपको किस जगह पे हेल्प करेंगी, आपके प्लेसमेंट्स टाइम पे भी करेंगी बहुत ज्यादा हेल्प, क्योंकि जब आपके online test, online written rounds होंगे तो उनमें जो MCQ questions आते हैं उनमें इस तरीके के आउटपुट वाले क्वेश्चंस आपको बहुत ज्यादा देखने को मिलेंगे। तो आप वो चीजें कवर करोगे तो यानी ये पार्ट भी आपका कवर हो गया। प्लस आपके इंटरव्यू जो फेस टू फेस राउंड्स होते हैं उनमें भी ये चीजें आपसे डेफिनेटली पूछी जाएंगी। एंड यार तुम लोगों को अगर ये टेंशन हो रही होगी कि भाई यार प्लेसमेंट में कौन सी language में कोड करना होगा, इंटरव्यू राउंड में कौन सी language पे कोड करना है, इंडस्ट्री में कौन सी language यूज हो रही है, तो भाई इसकी टेंशन लेने की तुम्हें बिल्कुल जरूरत नहीं है। जब तुम ऑनलाइन टेस्ट में बैठोगे अपने प्लेसमेंट्स के, तो भाई वहां पे सारे ऑप्शन आते हैं, ऐसी ऐसी लैंग्वेजेस के ऑप्शन होते हैं कोड करने के लिए जो तुमने सुने भी नहीं होंगे, टच भी नहीं करे होंगे, तो वो सब तुम्हें मिलेगा। And similarly face to face interviews में भी यही होता है। इंटरव्यूअर तुमसे कभी भी नहीं बोलता कि मेरे को स्ट्रिक्टली जावा, C++, JavaScript में कोड करके दिखाओ, वो तुमको प्रॉब्लम स्टेटमेंट बोलेगा। तुम्हें आता है, तुम जिस भी language में तुम्हें आता है तुम कोड कर सकते हो। तो इस चीज की टेंशन लेना बिल्कुल छोड़ दो एंड एक पर्टिकुलर language में पहले एक्सपर्टाइज जरूर गेन कर लो। और यार अगले बेबी स्टेप में जाने से पहले यार मैं बोल देता हूं कि भाई तुम लोगों के लिए और अच्छे वीडियोस आने वाले हैं, बहुत ही तगड़े मोटिवेटिंग ऐसे ऐसे बंदों के जिन्होंने कभी programming छुई नहीं है और भाई ऐसी फाड़ कंपनीज में है। तो तुम लोग ऐसी वीडियो अगर देखना चाह रहे हो तो भाई टाइम से सब्सक्राइब जरूर कर देना। न्यू ईयर एंड होने से पहले यार 10K पहुंचना है और तुम ही लोग भाई अपने करता धरता हो तो तुम लोग कर सकते हो भाई। वो लाइक बटन एकदम तोड़ दो, मार डालो उसको, चीथड़ा उड़ा दो और similarly with subscribe button, so कर दो यार। और तब मूव करेंगे सेकेंड बेबी स्टेप पे। नेक्स्ट यार आते हैं कि सबसे इंपॉर्टेंट, सबसे गर्म मुद्दा, सबसे अहम मुद्दा, data structures एंड algorithms. तो यार ये एक ऐसी चीज थी जो मेरे को बहुत स्ट्रांगली इंप्रूव करनी थी एंड सबको पता है कि कितना ज्यादा इसमें दिक्कत आती है लोगों को कवर करने में, क्योंकि समटाइम्स नहीं पता होता है as a fresher, as a noob कि भाई क्या चीजें कहां से पढ़ना, कैसे पढ़ना स्टार्ट करें, कौन से टॉपिक्स हैं, ठीक है। क्योंकि आप जब dsa वाले पार्ट पे आते हो ना, आपका दिमाग हर तरफ चलने लगता है। आप competitive programming का सोचने लगोगे, आप बहुत सारे हैकाथॉन्स का सोचने लगोगे, साथ ही में आप डेवलपमेंट स्किल भी सोचने लगोगे। ये सारा आपके दिमाग में उसी टाइम पे चलने लगता है। बट जब मैंने स्ट्रिक्टली रियलाइज करा कि what should be the exact thing, तब मैंने एक प्रॉपर रोड मैप बनाया कि मुझे सबसे पहले डेडिकेटली इन्वेस्ट करना है अपना टाइम अच्छे से कवर करने में। जितने भी एग्जिस्टिंग data structures हैं एंड algorithms हैं, उनके मुझे थ्योरेटिकल कंसेप्ट्स अच्छे से पढ़ने हैं। मुझे हर एक डेटा स्ट्रक्चर के, हर एक एग्जिस्टिंग एल्गोरिथम के बारे में जानना है। आपको पता होना चाहिए when to use, why to use, where to use. अगर आपका ये पार्ट कच्चा है और आप इसमें एक्सपर्ट नहीं हो, सो आप चाहे जितनी सीपी कर लो या जितने भी आगे एडवांस चीजें प्रैक्टिस कर लो, आप कभी भी एक अच्छी अप्रोच डेवलप नहीं कर पाओगे जब भी आपके सामने कोई इंटरव्यू क्वेश्चन आएगा, कोई भी coding क्वेश्चन आएगा। एंड यही होता है। That's why building blocks and fundamentals are really important. मैं लोगों को यही सजेस्ट करता हूं कि अपने बेसिक से कभी मत हटो। एंड मेरे लॉन्गर रन में इसी चीज ने हेल्प करा, क्योंकि भाई मैंने अपने कम से कम नहीं तो 5 से 6 महीने लगा दिए केवल रगड़ रगड़ के भाई इन्हीं चीजों को पढ़ने में। अगर एरे के सारे टॉपिक्स, जितनी भी चीजें हैं, कॉम्प्लेक्सिटी वाइज, सॉर्टिंग की बात कर लूं, हर एक सॉर्टिंग को खुद से पेन पेपर कोड कर करके लिख के समझता था कि भाई किस लिए किस यूज केस में कैसी इसका रन टाइम, वर्स्ट केस में, एवरेज केस में, बेस्ट केस में, ये सारी चीजें समझता था। हीप data structure अगर है तो हीप को खुद से कंस्ट्रक्ट करना सीखता था, उसका कोड खुद से लिखता था कि भाई ऐसी हीप बनती है, बनते टाइम इसकी क्या कॉम्प्लेक्सिटी होगी, सॉर्ट होते टाइम इसकी क्या कॉम्प्लेक्सिटी होगी।
सो ये कवर करना एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। हम गलती कहाँ कर जाते हैं, हमने आज लिंक लिस्ट पढ़ लिया, आज ही के आज ही भाई हम चले जाते हैं कि आज हैकर रैंक कोड शेफ पे कम से कम 2-3 चैलेंज तो उड़ा ही देंगे क्योंकि हमने लिंक लिस्ट पढ़ ली है। तो ये नहीं होता है, ये नहीं करना है किसी भी तरीके से, करोगे तो अपना ही नुकसान करोगे क्योंकि डीमोटिवेशन। तो अब यार मैं बताता हूं कि मेरे लिए उस टाइम पे किन दो रिसोर्सेज ने सबसे ज्यादा हेल्प करा। सो जो अपने कंसेप्ट्स जो स्ट्रॉन्ग करने थे मुझे dsa के, उसके लिए मैंने बुक फॉलो करी कोरमैन की, बहुत ही बढ़िया शानदार बुक है, बाइबल समझ लो dsa वाली चीज के लिए। तो मैंने वो चीज फॉलो करी थी, ठीक है। वहां से मेरे वो एल्गोरिथम के सारे कंसेप्ट्स भाई एकदम मस्त मस्त क्लियर हो गए। data structures के लिए मैंने दो बुकें रेफर करी थी, एक तो लिपसूस की थी, दूसरी again data structures with C++। ये दो चीजें मैंने कवर कर ली थी। तीसरा था, जब टॉपिक वाइज मैं चीजें कवर करता जा रहा था, अपना बेस स्ट्रॉन्ग करता जा रहा था, फिर मुझे था कि मुझे वैरायटी ऑफ क्वेश्चंस प्रैक्टिस करने हैं। मुझे सीपीपी का मैं नहीं सोच रहा था, मुझे वैरायटी ऑफ क्वेश्चंस प्रैक्टिस करने हैं। तो उसके लिए मेरे टाइम पे अगेन मैंने बताया Geeks for Geeks was the best platform, वो एक प्लेटफॉर्म था जो मोस्टली उस टाइम पे सभी लोग फॉलो ही कर रहे थे। तो अब सब लोगों को कंफ्यूजन ये भी होता है कि सर geeksforgeeks पे तो इतना सारा है, कैसे मतलब पढ़े हम, कैसे हम टॉपिक वाइज चीजें प्रैक्टिस कर लें। तो मैं उसकी तुम लोगों को एक ट्रिक बताता हूँ कि मैं कैसे प्रैक्टिस करता था। Let's say तुमने आज लिंक लिस्ट कवर कर ली, आज उसमें एकदम कॉन्फिडेंट हो गए तगड़े से, हर एक पार्ट कंप्लीट कर लिया, अब उसके क्वेश्चन सॉल्व करने हैं। सिंपल सा जाओ, टाइप करो link list archive GFG, done, enter मारना। और भाई जो ये पहला URL तुम्हारा आना है, सिंपल सा इसको क्लिक करो, ठीक है, एंड तुम्हारा ये पेज लोड हो जाएगा जहां पे तुम्हें पहले पेज पे कुछ क्वेश्चन दिखने लगेंगे। तो तुम्हें ये नहीं करना यहीं से स्टार्ट कर देना। मैं अपनी ट्रिक बता रहा हूं भाई मैं कैसे करता था, क्योंकि मेरे को बड़ी कंफ्यूजन होती थी। जब मैं डेली वेबसाइट ओपन करता था भाई नया क्वेश्चन नए पेज, ये यहाँ पूछा गया वहां पूछा गया, भाई मेरा दिमाग ही शॉर्ट हो जाता था कि कैसे करना है। तो मैं हमेशा लास्ट पेज पे जंप कर जाता था। यहाँ पे तुम लोग देखोगे कि भाई मुझे हमेशा लास्ट पेज से जब मैं स्टार्ट करता था मेरे को इजी और अच्छे क्वेश्चंस मिलते थे जिनसे कि मेरा मोमेंटम बिल्ड हो जाता था। एंड वो समटाइम्स बहुत अच्छे एंड पॉपुलर क्वेश्चंस भी होते थे जो कि कंपनीज में फ्रीक्वेंटली पूछे गए हैं। तो हमेशा मैं चाहे जितनी बार मैं रिवीजन भी करता था या कुछ भी करता था तो भाई मैं यही इसी तरीके से ही करता था। आर्काइव पेज खोलता था, लास्ट पेज पे जंप करता था एंड वहां से क्वेश्चंस प्रैक्टिस करना सिंपली स्टार्ट कर देता था। तो तुम लोग यहाँ पर देख सकते हो। एंड हमेशा मैं भाई लास्ट टू फर्स्ट वाला इस तरीके से चलने वाला बंदा था और वो मेरे को बहुत ईजी वे लगता था।
एंड बहुत सारी चीजें हैं। ये मेरा सिंपलेस्ट तरीका था। कोई भी टॉपिक डीपी भी पढ़नी होती थी ऐसे पढ़ता था, ग्राफ्स पढ़ने होते थे मैं ऐसे ही ग्राफ आर्काइव टाइप करा एंड सिंपली लास्ट पेज से मैंने वहां पे स्टार्ट कर दिया देखना। सो ये मेरी सिंपल ट्रिक थी। आज के टाइम में बहुत सारी चीजें हैं प्लेटफॉर्म पे उस पर अवेलेबल कि भाई मस्ट do coding questions हैं, कैटेगरी वाइज हैं, कंपनी वाइज हैं, वो बात की चीजें हैं, तुम लोग देख सकते हो, एक्सप्लोर कर सकते हो। बट तुम लोग अगर मेरा जो रोड मैप था वो मैंने यही फॉलो करा कि भाई मैं इस तरीके से इजी मीडियम हार्ड लेवल पे चलता था, लास्ट वाले पेज से हमेशा क्वेश्चन प्रैक्टिस करना स्टार्ट करता था और मुझे कभी क्वेश्चन ढूंढने में प्रॉब्लम नहीं हुई। सिंपल सा टॉपिक का नाम डाला, let's say binary search archive, सारे क्वेश्चंस आ गए। सो इतना सिंपल है ये चीज। तो अब बात करते हैं यार तीसरे एंड फाइनल स्टेप पे, competitive programming. तो यार competitive programming के लिए मेरा थॉट हमेशा से ही थोड़ा अलग रहा है। तो यार competitive programming को मैं हमेशा एक ऐसा प्लेटफॉर्म ट्रीट करता हूं जो कि आपको हेल्प करता है आपके प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल्स को बहुत अच्छे से इंप्रूव करने के लिए। कुछ है क्या लोगों में अभी भी ये मिथ बनी हुई है कि सीपी मैंडेटरी है, अगर आपको कंपनीज में जॉब लेनी है, कंपनी क्रैक करनी है, इंटरव्यू क्रैक करनी है तो सीपी मैंडेटरी है। तो अगर ये मिथ है तो ये सच नहीं है, कहीं भी हद तक ये सच नहीं है। जो लोग कर रहे हैं पैशनेट हो गए, जिनको अच्छे से आता है, डेफिनेटली आप लोग करो। ये चीजें आपके प्रोफाइल को एक वेटेज देते हैं, आपको रिज्यूमे शॉर्टलिस्टिंग में भी बहुत हेल्प होगी जब आप अपनी अचीवमेंट उस तरीके से ब्रिंग करते हो। बट अगर कोई ऐसे लोग हैं जिनसे नहीं हो पा रहा है तो यार ओवरकिल करने की जरूरत नहीं है। Everybody has its own capabilities and उसके अकॉर्डिंग ही चीजें होनी चाहिए। तो जो इंपॉर्टेंट चीजें हैं एक अच्छी जॉब में लैंड करने के लिए, वो पिछले दो स्टेप थे जहां पे आपको एक programming language में अच्छी एक्सपर्टाइज होनी चाहिए एंड आपका बेस मजबूत होना चाहिए ये dsa वाली चीज में, राइट। तो ये आपका कवर हो गया। नेक्स्ट, अब आपको और इंप्रूव करना है तो अब आपके पास एक बहुत अच्छी चीज है competitive programming. तो उसके लिए पहले वो दो चीजें अच्छे से कर लो, तगड़े से कर लो, फिर इस पे आओ। एंड इस पे भी नहीं है यार, ऐसा नहीं होना चाहिए कि भाई हमको 5-6 प्लेटफॉर्म पता है, हैकर रैंक पता है, कोड शेफ पता है, कोड फोर्सेस पता है, स्पॉच पता है, हैकर पता है, एंड बहुत सारे होंगे। तो ये कोई नहीं कहता आपको भाई सब पे coding करनी है, सब पे आपको एकदम तोप बन जाना है, नहीं, क्योंकि और भी चीजें होंगी आपको जो एक अच्छी जॉब में लैंड करने के लिए कवर करनी है। आपके कोर सब्जेक्ट्स हो गए, आपके अच्छे प्रोजेक्ट्स हो गए। तो अगर आप सारा टाइम केवल उधर ही इन्वेस्ट कर दोगे तो आप बाकी चीजें कब करोगे। तो एक आपको बहुत ही अच्छा बैलेंस बनाना जरूरी होगा सीपी के लिए। तो इसमें भी जिस भी प्लेटफॉर्म को कोई एक डेडिकेटेड अच्छा सा प्लेटफॉर्म चूज कर लो। मैं प्रैक्टिस के लिए मुझे हमेशा से हैकर रैंक बहुत पसंद आया। मैंने सारा सीपी का जितना भी पार्ट थोड़ा मोड़ा ही मैंने 5-10% ही करा, वो मैंने उसी पे करा।
एंड मैं ये भी नहीं कहूंगा कि भाई कोई लोग ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे coding मत करो, बिल्कुल करो, बहुत इंपॉर्टेंट भी है, क्योंकि जब आपके प्लेसमेंट्स वगैरह आएंगे तो उसमें जो आपके ऑनलाइन coding टेस्ट होते हैं वो यार इन्हीं तरीके के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स पे ही होंगे। एंड वहां पे आपको ये इन्वायरमेंट आना जरूरी है कि भाई कैसे ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे कोड करना है, टेस्ट केसेस कैसे पास होंगे, कैसा कोड स्निपेट आता है, तो ये सारी चीजें आपको आनी चाहिए। तो आप जब इन प्लेटफॉर्म्स पे कोड करना स्टार्ट करोगे सो डेफिनेटली वो सारी चीजें आपकी इंप्रूव हो जाएंगी और आपको एक फील आ जाएगी जब आप प्लेसमेंट्स में बैठोगे। तो यार यही थे 3 बेबी स्टेप्स अच्छे से जो फॉलो करने हैं, बैलेंस्ड वे में सही से फॉलो करने हैं एक अच्छा और डिसेंट programming बैकग्राउंड पाने के लिए। सो I hope ये जो मैंने चीजें आपको बताई हैं आपको हेल्प कर सकती हैं, आप प्लान कर सकते हो। एंड किसी भी चीज से डिमोटिवेट नहीं है होना है, मैंने जो बताया आपको, क्योंकि ये programming एक ऐसी चीज है जो ओवरनाइट नहीं आती, आपको बहुत अच्छा एफर्ट डालना पड़ता है एक अच्छा प्रोग्रामर बनने के लिए। सो यार यही बस था मेरा एक्सपीरियंस programming का जो मैंने कॉलेज टाइम में अपने फॉलो करा था, और मैंने भी शून्य से स्टार्ट करा था, जीरो से स्टार्ट करा था जब programming सीखनी स्टार्ट करी थी, कुछ भी नहीं आता था programming का, but still I can call myself a good programmer nowadays. <laughs> तो ये चीज थी, यही था आज के वीडियो में यार। आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो यार डेफिनेटली अपने भाई बंधुओं, दोस्तों से, गोपियों से, ग्वालाओं से शेयर कर देना, ताकि जो भी ये रोड मैप फॉलो करना चाह रहा है वो बेबी स्टेप्स ये फॉलो कर सके, क्योंकि मुझे हेल्प करें लॉन्गर रन में, तो I hope किसी और को भी हेल्प कर सकते हैं जिसके अंदर ये पेशेंस है। इम्पेशेंट नहीं होना है कभी भी programming सीखते टाइम, वरना आप अपने ट्रैक से बाहर हो जाओगे। सो मिलते हैं नेक्स्ट वेडनेसडे में उन लोगों के लिए जो कि वेट कर रहे हैं बहुत ही लंबे टाइम से beginners road map for data engineering. तो अगले वीडियो वेडनेसडे वही आने वाली है, तो जस्ट स्टे ट्यून। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो सब्सक्राइब कर देना, वरना नोटिफिकेशन नहीं आएगी, पता नहीं लगेगा भाई, इसीलिए करो बिल्कुल रिस्क नहीं लेने का, सब्सक्राइब कर देने का फटाफट, क्योंकि 10K पहुंचना है, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए stay safe, stay home, take care yourself and your family too.